ओ गौड यहां तो पूरा श्रिंग भरा पड़ा है गंदे बरतनों से सब बरतन जूटे पड़े हैं अब मैं खाना कैसे बनाओ? यह मेरी देवरानी दिव्या भी ना? एक नंबर की आलसी है सुबर जब शीला बरतन धोकर जाती है तब तो सब के लिए नाश्टा बना लेती है लेकिन जब शाम को यहां बरतनों का पहाड इकठा होता है तो वो महरानी अपने कमरे में चुहे की तरह डूप कर बैठ जाती है अभी बताती हूं मैं से दिव्या? अरे ओ दिव्या? कहा है? क्या हुआ जी ठानी जी? मुझे बिग बॉस देखना है अरे मुझे यहां सब के लिए रात का खाना बनाना है लेकिन यहां तो बरतनों का धेर लगा हुआ है और तो महरानी है कि जिसे अपना बिग बॉस देखना है चल पहले जल्दी से सारे बरतन दो हें? क्या? मैं बरतन दो? ना वबना मैंने आज ही मैनी क्योर करवाए फिर उसके पैसे वेस चले जाएंगे ये तो तेरा हर हफ़ते का भाना है जब जानती है कि घर के कामकाज में खराब होना है तो क्यों बिकार पैसे फूख कर आती है? चल अब बरतन दो मुझे खाना बनाने में देर हो रही है एक बर कह दियाना नहीं दोंगी आप दोलो मैं खाना बना लेती हो इसी तरह दोनों एक दूसरे पर बरतन दोने का काम टाले जा रहे थी उधर बाहर डाइनिंग टेबल पर बैठे घरवाले खाने का वेट कर रहे थे हे राम, खाना कहां रह क्या? मेरे पेट में तो चूहे कूद रहे हैं लेकिन ये रसोई से आवाज कैसी आ रही है? मा लगता है दोनों फिर से शुरू हो गई धत तेरी की फिर तो मिल गया हमें आज भी खाना अनुझ बेटा ऐसा कर तो बाहर से ही खाना मंगवा ले एक दिन इन दोनों बिल्लियों की लड़ाई में भूख के मारे ही में परलोक न सिधार जाओ हाँ भी ओर्डर कर देता हूं मा वैसे भी हमारे पास और चारा भी क्या है? उधर दोनों अभी भी बहसी किये जा रही थी ठीक है फिर नहीं धोने न तुझे बरतन तो मैं भी कोई खानावाना नहीं बनाने वाली रहो सब भूखे आज अरे भूखे क्यों रहेंगे? कल रोहन जी ने खाना ओर्डर किया था कर लिया था, सिर्फ रोटियां से एकने को दोपहर का खाना बनाना नहीं कहते हाँ, अब जो भी हो, काम तो हुआ था ना बस करो दोनों रिकॉर्डर की तरह शुरू होती हो तो बचते ही रहती हो कुछ दिर बार डिलिवरी बॉय खाना ले आता है सब चुप चाप उस खाने को खा लेते हैं अगली रात दोनों में फिर से रात की रसोई का संग्राम छुड़ जाता है तभी पडोस की कमला अंटी वहा आती है ये ले रश्मी, आज अपनी बेटी के यहां गई थी उसके बेटे का मुंडन था ना तो वही भंडारा था सोचा तुम्हारे लिए प्रसाद लेती चलूं लो, तुम सब भी खा ले ना अरे वा, फिर तो आज रात की रसोई बनानी नी पड़ेगी और ना वो बरतन धोने पड़ेगे रश में ये देख कर खुश हो जाती है फिर दोनों देवरानी जेठानी बरतन ना धोने पड़े इसलिए बड़े से भगोने में आलू की सबजी डाल देती है एक कटोरे में हलवा और बड़ी सी परात में पूरियां परोस देती है फिर सबको उसी में एक साथ खाने को कहती है तुम पागल हो गई हो क्या? सब इसमें एक साथ कैसे खाएंगे? चल तो दिव्या, ज़राईनी खा कर तो दिखा दोनों पूडियां तोड़कर सबजी में डुबोती है खाने लगती है उन्हें ऐसा करते देख सबको उन पर गुसा तो आ रहा था लेकिन वो खाने के अलावा उनके पास और कोई चारा नहीं था वो रात तो जैसे तैसे कट गई लेकिन अगली शाम फिर वही कहानी छड़ गई देख कल तो कमला आंटी भंडारा दे गई थी लेकिन आज तो तुझे बरतन धोने ही पड़ेंगे क्या दीदी मैं बहुत धग गई हूँ आज रहने देते हैं मैं उनसे कहकर बाहर कसी खाना मंगवा लेती हूँ ये सुनकर रोहन गुस्से में आ जाता है शुप्राव अपना मुह बंद रखना आज हम दोनों में से कोई भी बाहर का खाना ओरडर नहीं करेगा जाओ दोनों रसोई में और खाना बना कर लाओ दोनों डर के मारे किचन में चरी जाती है क्या करे दीदी अब तो रात की रसोई करनी पड़ेगी अच्छे एक काम करते हैं आप ही बरतन दो लो, तो मैं सब के लिए पुलाओ बना दूँगी। आहाहा, आई बड़ी बरतन दो दो, खुद दोले समझी, और रही उन लोगों के बाहर का खाना ना खात, तो कोई बात नहीं, हम उन्हें बाहर का खाना मंगवाने के लिए नहीं कहेंगे, और नहीं हम कर ही रात का खाना खाना पड़ेगा, इनके रहते तो हमें रात की रसोई नसीब ही नहीं होगी। बस बस बहुत हुआ, आज तो हम जैसे तैसे ये खा लेते हैं, लेकिन अगर कल से खाना नहीं मिला तो फिर तुम लोगों की ख्यार नहीं। जी ठीक है, लेकिन उनके पास इसका भी जुगार था, अगले दिव्या बाजार से जाकर कुछ डिस्पोजिबल प्लेट्स ले आती है, यार दिव्या खाना तो डिस्पोजिबल में खा लेंगे, लेकिन खाना बनाने के लिए तो वो बरतन धोने ही होंगे ना, कुकर, कढ़ाई, ये सब तो चाहिए ही न फिकर नाट, ये देखो, दो मिनट में बनने वाली मैंगी, अब हम सब यही बनाएंगे, दोनों फिर से काम चोड़ी दिखाती हैं, और नूडल्स बना कर डिस्पोजिबल में डाल कर दे देती हैं, ये देख तीनों अपना माथा पकड़ कर बैठ जाते हैं, लेकिन अगले दिन सास ने दोनों बहों को सबक सिखाने का फैसला किया, अगली शाम रसोई से बरतंध होने की आवाज आती है, दीदी अभी तो हम रसोई में गए भी नहीं, फिर ये बरतंध होने की आवाज कहा से आ रही है, चलो देखते हैं, दोनों अंदर जाकर देखती हैं तो अनु अच्छा हम खुद ही ये काम कर लेते हैं, ताकि हमें रात की रसोई खाना तो नसीब हो, तुम दोनों जाओ और आराम करो, नई माजी, हमें माफ कर दीजे, हमारी रहते आपको ये सब काम करना पड़ रहा है, हाँ माजी हमसे भूल हो गई, हमें अपनी गलती का एहसास हो अच्छा, ठीक है, तुम कहती हो तो रहने देते हैं, चलो बेटा मा और बेटे बाहर आकर खूब हसते हैं, और एक दूसरे को आख मार कर कहते हैं, मिशन सक्सेस्फुल